अस्सलामुअलैकुम, welcome to our learning series. आज के इस लेक्चर के अंदर हम वेरिएबल्स के बारे में पढ़ेंगे और स्कोप ऑफ वेरिएबल्स। इसके अलावा हम एक प्रोजेक्ट बनाएंगे stopwatch का, और इससे पहले वाले लेक्चर के अंदर हमने जो Calculator बनाया था उसके अंदर कुछ advance function जो है उनको हम ऐड करेंगे। Let's start. किसी भी प्रोजेक्ट को बनाने के लिए तीन स्टेप है। फर्स्ट स्टेप के अंदर क्रिएट करें इंटरफेस, सेकंड स्टेप के अंदर ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ को सेट करें और थर्ड स्टेप के अंदर कोडिंग करेंगे हम। Visual Basic को आप तीन डिफरेंट मेथड में ऑपरेट कर सकते हैं। डिज़ाइन मोड के अंदर जहाँ पे आप एप्लीकेशन बनाते हैं, जहाँ पे आप इंटरफेस बनाते हैं, जहाँ पे आप जो है प्रॉपर्टीज़ को सेट करते हैं और जहाँ पे आप कोडिंग कर सकते हैं। इसके बाद सेकंड जो आपके पास मेथड है वो रन मोड, जहाँ पे आप किसी भी एप्लीकेशन को रन कर रहे होते हैं, किसी प्रोग्राम को चला रहे होते हैं। यहाँ पे भी आप डिफरेंट मेथड जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, डिफरेंट फंक्शन जो है उनको रन कर सकते हैं, डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं कोडिंग की मदद से। और तीसरा जो आपके पास मेथड है वो ब्रेक मेथड है, ब्रेक मोड, जिसके अंदर आप एप्लीकेशन को डिबग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि किसी भी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ को कैसे सेट किया जाता है। तो पहला मेथड ये है कि आप जब किसी प्रोग्राम को बना रहे हों, जब इंटरफेस बना रहे हों, तो वहाँ पे आप किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हैं और प्रॉपर्टीज़ विंडोज़ में आके वहाँ पे उसकी प्रॉपर्टीज़ को सेट करते हैं। दूसरा मेथड जो है प्रॉपर्टीज़ को सेट करने के लिए वो रन टाइम पे है, जिसके अंदर क्या होगा कि आप कोडिंग को यूज़ करेंगे और सबसे पहले सब आगे ऑब्जेक्ट का नेम होगा जो भी है, और उसके बाद उसका इवेंट होगा, कोई भी इवेंट हो जो भी आप उस पर अप्लाई करें, क्लिक के ऊपर हो सकता है, माउस मूव के ऊपर हो सकता है, कोई की प्रेस करने पे हो सकता है। तो ये इवेंट आप इसमें सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपके पास ऑप्शनल है आर्गूमेंट, अगर कोई पास करना चाहें इस फंक्शन में तो वो आप पास कर सकते हैं। फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट नेम आएगा, डॉट प्रॉपर्टी आएगा और उसके बाद उसकी कोई वैल्यू हो सकती है। तो ये दो मेथड थे प्रॉपर्टीज़ को सेट करने के।
Visual Basic के जो भी प्रोजेक्ट होगा डॉट वी बी पी उसकी एक्सटेंशन होगी। आ, इसके अंदर हम डिफरेंट फॉर्म्स को यूज़ करेंगे। फॉर एग्जांपल फॉर्म वन है, फॉर्म टू है, इसी तरह से और फॉर्म हो सकते हैं। फिर इसके अंदर हम मॉड्यूल्स को यूज़ करेंगे। फॉर्म की एक्सटेंशन क्या होगी, जब वो फाइल सेव होगी तो डॉट एफ आर एम होगी, और अगर मॉड्यूल आप सेव कर रहे हैं तो डॉट बी ए एस होगी। किसी भी फॉर्म के अंदर डिफरेंट कंट्रोल हो सकते हैं, कंट्रोल वन टू थ्री, यानी उसके अंदर लेबल आप यूज़ कर सकते हैं, कमांड बटन यूज़ कर सकते हैं, लिस्ट बॉक्स यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से ये आपकी टोटल एप्लीकेशन जो है वो बनेगी। आपकी कोई भी एप्लीकेशन जो है इन चीज़ों से मिलके बनेगी। सबसे पहले आपके पास फॉर्म होगा। फॉर्म वो विंडो होती है जिसके ऊपर आप अपना इंटरफेस क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कंट्रोल्स। कंट्रोल्स के ऊपर जहां पे आप अपनी पूरी एप्लीकेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। ये टेक्स्ट बॉक्सेस हो सकते हैं, लेबल हो सकते हैं, स्क्रॉल बार हो सकते हैं, कमांड बटन हो सकते हैं, फॉर्म भी हो सकते हैं, और मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट जो है आप यूज़ करेंगे अपनी एप्लीकेशन के अंदर। नेक्स्ट हम देखेंगे कि जो भी आप कंट्रोल यूज़ करेंगे उस कंट्रोल की आप कोई ना कोई प्रॉपर्टी सेट करेंगे। ये उसका नाम हो सकता है किसी भी ऑब्जेक्ट का, उसका कैप्शन हो सकता है, उसका साइज़ हो सकता है, उसका कलर हो सकता है, पोजीशन एक्स वाई उसकी हो सकती है कि एक्स पोजीशन क्या है, वाई पोजीशन उसकी क्या है, या कोऑर्डिनेट उसके क्या हैं। और इसी तरह से आप डिफरेंट प्रॉपर्टी जो है वो सेट कर सकते हैं डिज़ाइन टाइम पे भी और रन टाइम के ऊपर भी। नेक्स्ट इसके अंदर हम मेथड यूज़ करेंगे। मेथड वो एक्शन होगा जो किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर हम अप्लाई करेंगे। इसके बाद इवेंट होगा। इवेंट मीन्स कि ये जो कोड आपका रन होगा ये किस तरह से रन हो, मीन के क्लिक करने से हो या माउस के मूव करने से हो या किसी की को प्रेस करने से हो। तो डिफरेंट इवेंट जो हैं उनको भी हम देखेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं वेरिएबल्स की। लास्ट लेक्चर के अंदर भी हमने वेरिएबल्स को पढ़ा था, आज हम उसको डिटेल से देखते हैं। वेरिएबल्स क्या हैं? कंटेनर्स हैं। जब आप किसी प्रोग्राम को रन करते हैं तो जो वैल्यूज़ आप देते हैं, जो डाटा आप देते हैं, वो उस डाटा ने कहीं ना कहीं जाके सेव होना होता है। तो उस डाटा को हम सेव करने के लिए वेरिएबल्स यूज़ करते हैं। वेरिएबल्स मीन्स के वो वैल्यूज़ जो चेंज होंगी।
तो Visual Basic में बाकी एप्लीकेशंस की तरह से Visual Basic के अंदर भी डिफरेंट टाइप के वेरिएबल जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं। जब भी आप किसी वेरिएबल को बनाते हैं तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मेमोरी के अंदर एक जगह जो है उसके लिए रिज़र्व कर देती है। उस जगह को या उस कंटेनर को हम वेरिएबल्स कहते हैं। वेरिएबल जो है उसका एक डाटा टाइप होगा, वेरिएबल का एक नाम होगा और वेरिएबल की जो है वो कुछ वैल्यू होगी। जब आप Visual Basic की बात करते हैं तो कोई भी आप वेरिएबल का जो नाम रखेंगे वो मैक्सिमम वैल्यू उसकी 40 करेक्टर तक हो सकती है। वेरिएबल के नाम के अंदर लेटर आप यूज़ कर सकते हैं, नंबर यूज़ कर सकते हैं और अंडरस्कोर आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप वेरिएबल का नाम रखेंगे तो वो लेटर से या अंडरस्कोर से स्टार्ट होना चाहिए। इसके अलावा वेरिएबल के नाम के अंदर आप रिजर्व वर्ड यूज़ नहीं कर सकते। रिजर्व वर्ड क्या है? आपके की वर्ड्स होते हैं जो किसी भी लैंग्वेज के लिए स्पेशल पर्पस के लिए बनाए जाते हैं, तो उन वर्ड्स को आप जो है एज ए वेरिएबल नेम जो है वो यूज़ नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि डाटा टाइप क्या है। डाटा टाइप मीन्स कि आपका डाटा किस टाइप का है, यानी वो मेमोरी में कितनी जगह लेता है। यानी आप जब किसी डाटा टाइप आप देते हैं तो वो एक्चुअली आप मेमोरी में कितनी जगह रिजर्व कर रहे हैं ये आप बता रहे होते हैं। बाकी computer के अंदर डाटा आपका चाहे वो टेक्स्ट हो, नंबर हो या कोई भी हो, वो जाके ज़ीरो वन ज़ीरो वन यानी बाइनरी फॉर्म के अंदर ही जाके सेव होता है। तो डाटा टाइप एक्चुअली आप बता रहे होते हैं कि आपने मेमोरी में कितनी जगह रिजर्व करनी है। तो हमारे पास जो Visual Basic के अंदर डाटा टाइप है उसके अंदर हमारे पास बुलियन है, जिसके लिए हम कोई सिंबल यूज़ नहीं करते हैं। इसके बाद फिर हमारे पास इंटीजर है। इंटीजर मीन्स के होल नंबर यानी कंप्लीट नंबर आपके पास, जैसे रोल नंबर होता है, रोल नंबर टेन है तो ये टेन एक कंप्लीट नंबर है, इसको हम इंटीजर कहेंगे। तो इसके लिए परसेंटेज का जो है साइन ये यूज़ करेंगे। अगर आपका इंटीजर जो है ये एक बड़ी वैल्यू है तो उसके लिए फिर डाटा टाइप आप लॉन्ग जो है उसको डिक्लेयर कर दें, जिसके लिए हम एंड का साइन जो है उसको यूज़ करेंगे। और अगर आपकी वैल्यू जो है वो पॉइंट्स में है, यानी 20.25 जैसे है, तो उसके लिए हम फ्लोटिंग पॉइंट या सिंगल वेरिएबल जो है उसको यूज़ करते हैं। और अगर ये वैल्यू ज़्यादा बड़ी है तो इसके लिए हम डबल यूज़ करते हैं। फिर करेंसी के लिए हमारे पास जो है एट the rate of ये सिंबल है। फिर डेट आपके पास ये एक अलग से डाटा टाइप है। ऑब्जेक्ट आपके पास एक अलग से डाटा टाइप है। ऑब्जेक्ट मीन्स कि आप जो टेक्स्ट बॉक्सेस बनाते हैं, जो लेबल बनाते हैं, तो ये भी मेमोरी में जो है कोई एक जगह जो है वो रिज़र्व करते हैं, तो इसको भी हम जो है डाटा टाइप ही कहेंगे। इसके बाद फिर हमारे पास स्ट्रिंग है। स्ट्रिंग मीन के collection of character, collection of character is called a string. जैसे आप पाकिस्तान लेते हैं तो P A K I S T A N, तो इसमें एट करेक्टर मिलके एक स्ट्रिंग बनाते हैं पाकिस्तान। इसके अलावा हमारे पास Visual Basic के अंदर एक और डाटा टाइप है variant data type. Variant data type जब आप जो है डिफ़ॉल्ट जो आपके पास डाटा टाइप होगा वो वेरिएंट डाटा टाइप होगा, जिसमें आप कोई भी वैल्यू यानी इंटीजर वैल्यू भी दे सकते हैं, डेट वैल्यू भी दे सकते हैं और मुख्तलिफ वैल्यूज जो है इसके अंदर आप दे सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं वेरिएबल्स को। नेक्स्ट हम देखते हैं वेरिएबल्स को डिक्लेयर कैसे करेंगे। तो वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए हमारे पास तीन डिफरेंट मेथड हैं। उसमें सबसे पहले आपके पास डिफ़ॉल्ट है। जब आप किसी भी वेरिएबल को इम्प्लिसिटी या एक्सप्लिसिटी जो है वो डिफाइन नहीं करते हैं, डिक्लेयर नहीं करते हैं, तो वो आपके पास जो है बाय डिफ़ॉल्ट जो है वेरेंट आपके पास वो डाटा टाइप आपके पास हो जाता है, यानी जिसके अंदर आप कोई वैल्यू भी इंटर कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपके पास दूसरी जो टाइप है डेटा डिक्लेरेशन की, वो इम्प्लिसिटी है, यानी आप जो है वेरिएबल का नाम जब भी रखते हैं तो उसके साथ जो सिंबल्स अभी हमने पिछले टेबल में पढ़ी हैं उनमें से किसी को यूज़ कर लेते हैं। जैसे आप यहाँ पे देखें अगर, तो आपने अगर एक स्ट्रिंग वेरिएबल बनाना है तो उसके लास्ट पे आपने जो है डॉलर साइन ये यूज़ कर लिया, तो ये आपके पास एक स्ट्रिंग वेरिएबल बन गया। इसी तरह से परसेंटेज ये आपके पास जो है इंटीजर वेरिएबल के लिए आप यूज़ करते हैं। लेकिन अगर आप शुरू में ही बताना चाहते हैं, एक्सप्लिसिटी आप बताना चाहते हैं अपनी वेरिएबल्स को, तो आपको पहले उसको जो है डिक्लेयर करना पड़ेगा। हमारे पास चार डिफरेंट स्कोप हैं वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए। यानी स्कोप मीन्स कि कितनी देर के लिए ये वेरिएबल आपका जो है मेमोरी के अंदर रहेगा और आप इसको यूज़ कर सकते हैं, यानी इसकी आप लाइफ कह सकते हैं। तो प्रोसीजर लेवल है आपके पास, उसके बाद प्रोसीजर लेवल स्टेटिक वैल्यू है, आ, उसके बाद फॉर्म और मॉड्यूल लेवल है, और उसके बाद ग्लोबल लेवल है। तो हर एक को हम अलग अलग देखते हैं। नेक्स्ट हम वेरिएबल का स्कोप देखते हैं कि आप किसी भी वेरिएबल को किस तरह डिफरेंट उसको जो है स्कोप दे सकते हैं। तो एक्सप्लिसिटी जब आप वेरिएबल डिक्लेरेशन करते हैं तो इसके अंदर हमारे पास सबसे पहला जो है वो आपके पास प्रोसीजर लेवल के अंदर है। प्रोसीजर लेवल के अंदर क्या होगा कि आप डिम स्टेटमेंट को यूज़ करेंगे और उसके बाद वेरिएबल का नाम होगा और एज आगे उसको कह सकते हैं आप, जैसे फॉर एग्जांपल आप कहते हैं dim my integer as integer. Next इसी तरह से आप कहते हैं dim my double as double, यानी माई डबल जो है ये आपने वेरिएबल का नाम रखा और एज डबल आगे आपने ये उसकी डाटा टाइप ये है ये डिक्लेयर कर दी। इसी तरह से dim my string और फिर योर स्ट्रिंग एज स्ट्रिंग, ये my string and your string ये वेरिएबल का नाम है। उसके बाद आपने इसको एज ए स्ट्रिंग जो है डिक्लेयर कर दिया। तो ये जितने भी आपके वेरिएबल होंगे ये इस प्रोसीजर के अंदर जो है इनको आप यूज़ कर सकते हैं। आउट ऑफ प्रोसीजर यानी इस प्रोसीजर से बाहर आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। नेक्स्ट हम देखते हैं स्टैटिक लेवल के ऊपर। स्टैटिक वेरिएबल्स के लिए क्या होगा कि आप डिम की जगह पे कीवर्ड जो है स्टैटिक यूज़ करेंगे और बाकी तरीका वही होगा जैसे स्टैटिक आप कहते हैं static my integer as integer, static my double as double. तो आपने क्या किया, ये स्टैटिक जो है कीवर्ड शुरू में इसको आपने लगा दिया, उसके बाद आपके पास यहाँ पे वेरिएबल का नाम है और आगे फिर आपने उसका डाटा टाइप जो है ये आपने यहाँ पे दे दिया। नेक्स्ट हम देखते हैं मॉड्यूल लेवल पे या फॉर्म लेवल के ऊपर जब आप किसी वेरिएबल को डिक्लेयर करना चाह रहे होंगे तो उसका प्रोसीजर ये होगा, फॉर्म या मॉड्यूल लेवल पे जो वेरिएबल बनेंगे उनको हम जो है जनरल के अंदर जो है डिक्लेयर करेंगे और ये जितने भी वेरिएबल्स होंगे उस फॉर्म के ऊपर जितने भी प्रोसीजर्स हैं सब के अंदर आप इन वेरिएबल्स को जो है यूज़ कर सकते हैं। तो इनके लिए भी सिंपली हम डिम का जो है कीवर्ड यूज़ करेंगे, उसके बाद वेरिएबल का नाम होगा, उसके बाद आप उसका डाटा टाइप जो है ये बता सकते हैं। नेक्स्ट आप चाहते हैं कि किसी वेरिएबल को जो है डिफरेंट फॉर्म के अंदर भी आप उनको यूज़ कर सकें, यानी यानी आपकी जो पूरी एप्लीकेशन है या आपके पास जो जितना भी आपके पास फॉर्म है सबके ऊपर आप किसी वेरिएबल को जो है या उसकी वैल्यू को यूज़ करना चाह रहे हैं तो उस वेरिएबल के साथ आप सिंपली ग्लोबल लगा देंगे और उसके बाद वेरिएबल का नाम और उसके बाद उसकी आप जो है डाटा टाइप बता देंगे। तो ये वेरिएबल जो है ये आपका उस पूरे जो है प्रोग्राम के अंदर या पूरी एप्लीकेशन के अंदर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम इस चार्ट के अंदर भी देखते हैं कि ये डिफरेंट टाइप हैं आपके पास। तो अगर मॉड्यूल लेवल पे आप इसको यूज़ करना चाह रहे हैं तो उसको आप क्या करें, ग्लोबल एक्स एस इंटीजर। तो ये एक्स वेरिएबल जो है ये फॉर्म वन के ऊपर भी इसको आप एक्सेस कर सकते हैं और फॉर्म टू के ऊपर भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। और फॉर एग्जांपल आपके पास फॉर्म वन है और इसके अंदर आप डिम वाई एस इंटीजर आप यूज़ कर रहे हैं, तो ये वाई जो आपके पास वेरिएबल है इसको आप इस रूटीन के ऊपर या इस फंक्शन के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं और रूटीन टू के अंदर या फंक्शन टू के अंदर भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इस वाई वेरिएबल को आप जो है फॉर्म टू के ऊपर जो है इसको आप यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आप जो है रूटीन वन के अंदर जो है डिम ए एज डबल लेते हैं तो ये वेरिएबल ए जो है ये सिर्फ रूटीन वन के अंदर या इस फंक्शन के अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इस तो इस ए वेरिएबल को आप रूटीन टू के अंदर जो है इसको आप यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि इसका जो स्कोप है, ए का जो स्कोप है वो रूटीन ए के अंदर, तो वो रूटीन वन के अंदर ही है, यानी ये आपका प्रोसीजर लेवल के ऊपर वेरिएबल है।
और ये आपके पास y जो है ये आपके पास फॉर्म लेवल के ऊपर जो है वेरिएबल है, और ये x जो है ये आपके पास जो है ये ग्लोबल वेरिएबल है जो डिफरेंट फॉर्म्स के ऊपर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे वेरिएबल्स की एग्जांपल ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ कमांड बटन जो है उनको बना लेता हूँ। फॉर एग्जांपल ये मैंने दो कमांड बटन बना लिए और इनका मैं यहाँ से अगर नाम चेंज कर लेता हूँ तो इजी रहेंगे हम। सी वन हमने इसका नाम रख दिया और सी टू जो है इसका नाम रख दिया हमने। अब यहाँ पे मैं इस पर जो है डबल क्लिक करता हूँ यहाँ पे। अब इसके अंदर मैं यहाँ पे आ गया। यहाँ पे मैं एक जो है डिम ए एस इंटीजर, ये यहाँ पे मैं एक वेरिएबल जो है उसको डिफाइन कर लेता हूँ। यहाँ पे हम थोड़ा सा नेमिंग रूल्स को भी देख लेते हैं। तो फ़र्ज़ करें यहाँ पे मैं वन ए जो है एज इंटीजर लेता हूँ, तो जैसे ही बार कहीं क्लिक करूँगा ये मुझे एरर देगा कि ये आपका जो है नाम जो है ये गलत है। तो इसको यहाँ पे मैं ए वन अगर करता हूँ तो ये ओके है, लेकिन वन ए अगर मैं करता हूँ तो ये ओके नहीं है, क्योंकि वेरिएबल का नाम हमेशा जो है वो किसी अल्फ़ाबेट से स्टार्ट होगा। फिर अगर मैं इसके दरमियान में स्पेस दे के कहीं और क्लिक करूँगा तो ये तब भी मुझे एरर देगा, क्योंकि वेरिएबल के नाम के अंदर यहाँ पे आपके पास जो है वो स्पेस जो है वो यूज़ नहीं आप कर सकते। इसी तरह से अगर आप वेरिएबल का नाम जो है किसी कीवर्ड पे रखते हैं, जैसे एंड में यहाँ पे रखता हूँ, तो ये भी मुझे एरर देगा कि आप जो है वेरिएबल का नाम जो है किसी कीवर्ड पे आप नहीं रख सकते। तो किसी भी वेरिएबल को डिफाइन करने के लिए यहाँ सिंपली हम स्टेटमेंट जो है डिम लगाएंगे, आगे हम वेरिएबल का नाम रखेंगे और आगे हम उसका डाटा टाइप बता देंगे। Visual Basic जो है ये केस सेंसिटिव लैंग्वेज नहीं है। यहाँ पे अगर मैं स्मॉल ए लिख देता हूँ या कैपिटल ए लिख देता हूँ तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता। Visual Basic के लिए स्मॉल ए और कैपिटल ए दोनों सेम है, क्योंकि ये केस सेंसिटिव लैंग्वेज नहीं है। जैसे कि सी लैंग्वेज आपकी केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, वहाँ पे स्मॉल ए और कैपिटल ए दोनों के अंदर फ़र्क होगा। तो ये एक मैंने प्रोसीजर लेवल के ऊपर मैंने एक वेरिएबल जो है उसको डिफाइन कर लिया यहाँ पे, और a is equal to मैं अब इसको एक वैल्यू दे देता हूँ टेन की। इसके बाद इसको मैं अगर डिस्प्ले कराना चाह रहा हूँ तो M S G B O X message box, और यहाँ पे मैं ब्रैकेट डालूंगा और जो भी मुझे मैसेज शो कराना है मैं यहाँ पे लिख दूंगा Value of a is equal to, ये मैंने एक मैसेज लिखा डबल कोटेशन के अंदर, और अगर मुझे यहाँ पे वेरिएबल शो कराना है साथ में तो एंड साइन डालूंगा और वेरिएबल का नाम और ब्रैकेट को क्लोज कर दूंगा, और यहाँ पे मेरे पास ये एक मैसेज आ जाएगा यहाँ तक, और इसके बाद ये वेरिएबल जो भी उसकी वैल्यू है यानी 10, तो ये आ जाएगी। तो इसको मैं रन करता हूँ और यहाँ जब मैं इसको क्लिक करूँगा तो ये मेरे पास यहाँ पे value of a is equal to ten ये एक मैसेज जो है ये शो हो जाएगा। ओके करें और यहाँ से आप क्लोज करके बाहर आ सकते हैं। यहाँ पे हमने ये जो वेरिएबल ए बनाया है ये प्रोसीजर लेवल के ऊपर वेरिएबल है, इसको आप इस प्रोसीजर के अंदर ही सिर्फ यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अब मैं कमांड बटन टू के ऊपर आता हूँ और यहाँ पे अगर इसी मैसेज को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ कंट्रोल सी से और यहाँ पे इसको कंट्रोल we से पेस्ट कर देता हूँ। अब इसको मैं अगर रन करता हूँ तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो value of a is equal to ten आ गया, लेकिन इस पर जब मैं क्लिक करता हूँ तो value of a is equal to और आगे वेरिएबल की वैल्यू यहाँ पे शो नहीं हो रही, क्योंकि आपके पास ये जो आपने यहाँ पे डिक्लेयर किया है ये इंटीजर वैल्यू, ये आपके पास डिम ए एज इंटीजर, यानी ये वेरिएबल ए जो है ये प्रोसीजर लेवल पे है और जो इस प्रोसीजर के अंदर ही इसकी वैल्यू जो है एग्जिस्ट करेगी। इस प्रोसीजर से आप जब बाहर आएंगे दूसरे प्रोसीजर में तो ये वैल्यू यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगी। लेकिन अगर यहाँ पे मैं इसको यहाँ से जो है कट करा लेता हूँ और यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लेता हूँ जर्नल, तो ये यहाँ पे आगे और यहाँ पे मैंने इसको जो है फॉर्म लेवल के ऊपर जो है इस वेरिएबल को डिक्लेयर कर लिया है। तो अब ये इसके अंदर भी ये यहाँ पे भी एक्सेस होगा और यहाँ पे भी एक्सेस होगा। तो अब अगर मैं इसको रन करता हूँ और यहाँ पे अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो ये value of a is equal to ten show करा रहा है। यहाँ क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे value of a is equal to ten show करा रहा है कि जो वैल्यू यहाँ पे मैंने आ, ये वेरिएबल हमने बना लिया जो फॉर्म लेवल के ऊपर है, तो जब हम इसको क्लिक करेंगे यहाँ पे तो ये क्या करेगा, ये एक वैल्यू इसको असाइन कर देगा a is equal to ten, और यहाँ पे जब इसको हम दोबारा इस पे क्लिक करेंगे तो जो वैल्यू यहाँ से इसको असाइन हुई है वो यहाँ पे भी डिस्प्ले हो जाएगी, यानी जो वेरिएबल यहाँ पे था वो यहाँ पे भी एक्सेस हो जाएगा। लेकिन अगर इसको मैं रन करता हूँ और इसको मैं अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अभी वैल्यू जो है इसको कोई भी असाइन नहीं की गई है, तो ये a is equal to zero show करा रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ आप क्लिक करते हैं तो इसको आप value a is equal to ten show यहाँ पे A value of a is equal to ten जो है ये असाइन हो गई है, ओके। अब इसको आप क्लिक करेंगे तो वही वेरिएबल जो है उसी वैल्यू को यहाँ पे भी शो कराएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं कि अगर किसी वेरिएबल को आप जो है डिफरेंट फॉर्म के ऊपर जो है वहाँ पे एक्सेस करना चाह रहे हैं तो किस तरह से कर सकते हैं, यानी उसको ग्लोबल अगर आपने बनाना है तो किस तरह से बनाएंगे। फ़र्ज़ करें हम यहाँ पे एक और फॉर्म ऐड करते हैं, तो फॉर्म को ऐड करने के लिए प्रोजेक्ट में आए, ऐड फॉर्म यहाँ पे, और यहाँ से न्यू करना चाहें तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, और अगर पहले से आपने बनाया तो उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम न्यू पे आते हैं और इनको सिंपल ओपन कर देते हैं। तो ये आपके पास दो फॉर्म आ गए हैं। यहाँ क्लिक करेंगे फॉर्म वन के अंदर, यहाँ आप फॉर्म टू के अंदर होंगे। तो इसका हम थोड़ा सा कलर चेंज कर देते हैं ताकि दोनों फॉर्म के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस हो यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि एक और कमांड बटन यहाँ पे बनाते हैं और एक और यहाँ पे कमांड बटन, ये दो कमांड बटन हम बना लेते हैं। और फॉर्म वन से हम चाहते हैं कि फॉर्म टू के ऊपर जाएं, तो फॉर्म वन के ऊपर आ गए और यहाँ हमने कमांड बटन बनाया और इसका हमने कैप्शन रख दिया जंप टू फॉर्म टू, कि फॉर्म टू पे अगर आपने जंप करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करें। तो इसका अगर आपने नाम रखना है तो यहाँ पे कमांड बटन थ्री आपने इसका नाम रख दिया। इस पर डबल क्लिक करते हैं, इसके अंदर अब आगे हैं तो यहाँ पे फॉर्म टू डॉट शो, तो ये क्या करेगा, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म टू को यहाँ पे शो करा देगा। इसको आप रन करके देखें, ये क्लिक आपने किया तो ये फॉर्म टू आपके पास यहाँ पे ओपन हो गया। यहाँ से आप इसको क्लोज करें, यहाँ पे भी। अब हम चाहते हैं कि फॉर्म वन डॉट हाइड, के फॉर्म वन जो है वो हाइड हो और उसके बाद जो है फॉर्म टू जो है वो शो हो, तो ये इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पे भी हम ये कमांड बटन पे कोडिंग करते हैं कि ये हमें, इसको आप सिंपली यहाँ से कॉपी कर लें कंट्रोल सी से और फॉर्म टू के ऊपर आ जाएं और यहाँ पे इसका कैप्शन जो है वो चेंज करते हैं, जंप टू फॉर्म वन, और इसका नाम यहाँ पे सी टू रख लें और इसका नाम यहाँ सी वन रख लें। कमांड बटन वन और टू, ये फॉर्म टू के कमांड बटन है। तो यहाँ पे हम डबल क्लिक करते हैं जो हमने कॉपी किया था। तो अब यहाँ से फॉर्म वन में शो कराना चाहता हूँ और फॉर्म टू को हाइड करना चाह रहा हूँ। तो इसको जब मैं यहाँ से क्लिक करूँगा ये फॉर्म टू मेरे पास आ गया। यहाँ ऊपर कैप्शन में फॉर्म टू है, इस पर ये फॉर्म वन फॉर्म टू। तो इस तरह से आप डिफरेंट फॉर्म के ऊपर जंप कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे जो फॉर्म वन के अंदर आए अब फॉर्म वन के अंदर इस बटन पर डबल क्लिक करें और यही मैसेज जो है इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं हम और फॉर्म टू के अंदर आते हैं। यहाँ पे हम इसको सिंपली पेस्ट कर देते हैं कि हम फॉर्म टू के ऊपर इस वैल्यू ऑफ ए को जो है डिस्प्ले करना चाह रहे हैं। अब रन करें अगर इसको, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, value of A equal to ten हो गई है। यहाँ पे value of A equal to ten हो गई है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, सेकंड फॉर्म पे आ गया। अब यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये सिंपली मुझे कहता है value of A is equal to, यानी यहाँ पे आपके पास सेकंड फॉर्म के ऊपर यहाँ पे वेरिएबल ए जो है वो एक्सेसिबल नहीं है, क्योंकि आपने जो फॉर्म वन के ऊपर यहाँ पे आपने ये जो डिम ए एस इंटीजर ये जो आपने यहाँ पे डिफाइन किया था, ये आपके पास फॉर्म लेवल के ऊपर था कि ये सिर्फ कि आप सिर्फ इसको इस फॉर्म के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। अब अगर आप चाहते हैं कि इस फॉर्म को आप पूरी एप्लीकेशन के अंदर आ, इसको जो है एक्सेस कर सकें, तो उसके लिए फिर आप यहाँ पे एक्सप्लोरर विंडो में आए, राइट क्लिक करें और यहाँ पे ऐड के अंदर आके यहाँ पे मॉड्यूल इसको क्लिक करें, मॉड्यूल को आप ऐड कर लें और यहाँ से इसको ओपन कर दें, तो ये आपके पास मॉड्यूल वन जो है ये ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे ग्लोबल ए एस इंटीजर ये आपने डिफाइन कर दिया। तो ये हमारे पास जो वेरिएबल बना है ये ग्लोबल अब बन गया, ये थ्रू आउट जो है एप्लीकेशन में इसको हम यूज़ कर सकते हैं। अब आपने यहाँ पे जब इसको ग्लोबली यहाँ पे डिफाइन कर लिया है तो फॉर्म वन के अंदर जब आपने आ, इसको यहाँ पे फॉर्म लेवल पे किया था तो अब इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको यहाँ पे कमेंट्स बना दें या सिंपल आप सिंगल कोटेशन अगर आप किसी भी लाइन के साथ लगा देते हैं तो वो कमेंट्स के अंदर चेंज हो जाता है। अब ये लाइन हमारे प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है। अब अगर इस प्रोग्राम को मैं रन करता हूँ और यहाँ पे मैं इसको क्लिक करता हूँ तो value of A equal to ten आ गई है। यहाँ पे भी value of A equal to ten. दूसरे फॉर्म पे मैं जंप करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो वहाँ यहाँ पे भी value of A equal to ten आ गई है। ठीक है, तो ये इस तरह से आ, हमने उस वेरिएबल को ग्लोबली हमने यूज़ कर लिया, यानी फॉर्म वन के अंदर हमने उसको वैल्यू दी और फॉर्म टू के अंदर हमने उसको एक्सेस कर लिया। तो इसी तरह से अगर आप इसको ओवरराइट भी करते हैं, यानी आप इसको डिफरेंट प्रोसीजर लेवल्स के अंदर आ, यहाँ पे आपने value of A equal to ten दी। अब इसी को अगर मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ और ये क्लिक टू के ऊपर यहाँ पे इसको मैं अगर ट्वेंटी दे देता हूँ तो ये यहाँ पे इसको ओवरराइट करेगा। और यहाँ पे अगर मैं इसी को कॉपी करता हूँ और फॉर्म टू के अंदर आता हूँ और यहाँ पे मैं इसको फ़र्ज़ करें थर्टी वैल्यू दे देता हूँ। तो अब क्या होगा, अब इसको जब आप रन करेंगे, यहाँ पे आपने क्लिक किया तो value of A equal to ten आ गया। यहाँ आपने क्लिक किया तो आपका वेरिएबल तो वही यूज़ हो रहा है, लेकिन ओवर राइट हो रही है वैल्यू, तो a is equal to twenty आ गया। अब यहाँ पे आप आ गए हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करें तो ए की वैल्यू थर्टी आ गया। अब अगर आप दोबारा यहाँ पे आएंगे तो यहाँ दोबारा उसको ओवर राइट कर रहा है। और अगर आपने आ, इसको यहाँ पे फॉर्म वन के अंदर ये इसको अगर आप कमेंट्स में कन्वर्ट कर दें तो ये अब यूज़ नहीं होगा। तो जो भी आप वैल्यू यहाँ पे देंगे तो ये ट्वेंटी आ गई, यहाँ पे भी ट्वेंटी आ गई, अब यहाँ पे थर्टी आ गया है तो यहाँ पे भी ये थर्टी इसको कर देगा और यहाँ पे इसको ट्वेंटी कर देगा। तो इस तरह से आप किसी भी वेरिएबल को जो है ग्लोबली यूज़ कर सकते हैं, उसको विद इन प्रोसीजर यूज़ कर सकते हैं और उसको जो है फॉर्म लेवल के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमने Message box को पढ़ा है तो इसको ज़रा फर्दर देख लेते हैं। तो यहाँ M S G message box, उसके बाद फिर आप यहाँ पे जो भी आपने यहाँ पे मैसेज शो कराना है उसको आप डबल कोटेशन के अंदर जो है आप लिख सकते हैं। अगर वेरिएबल साथ में शो कराना है तो ये इसको लिख सकते हैं। इसके बाद अगर फर्दर आपने कोई मैसेज शो कराना है तो यहाँ पे दोबारा एंड साइन डालें और यहाँ डबल कोटेशन के अंदर आ, जो है कोई भी मैसेज शो करा दें। जैसे मैंने पाकिस्तान जो है वो यहाँ पे शो कर दिया। तो यहाँ अगर मैं इसको ए को जो है वैल्यू ऑफ ए यहाँ पे मैं डबल कोटेशन के अंदर जो है माई कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैसेज थोड़ा सा हम चेंज कर देते हैं, माई कंट्री नेम इज़, और यहाँ हम पाकिस्तान कर देते हैं, पाकिस्तान, और यहाँ योर कंट्री, यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क कर दें। तो यहाँ सिंपली मैंने एक मैसेज शो किया और यहाँ वेरिएबल ए लिया। अब इसको वेरिएबल ए लोकल यहाँ पे इसको लेगा और इसको एज ए स्ट्रिंग लेगा यहाँ पे, और यहाँ पे उसको लेके आ जाएगा और इसको डिस्प्ले करेगा। इसको रन करते हैं तो यहाँ पे हम तो मिसमैच, क्योंकि आपने यहाँ पे इसको हम ऑलरेडी जो है एज इंटीजर जो है वो लेके आ चुके हैं, तो ये बी आप इसको ले लें। तो यहाँ पे भी हमने एक नया वेरिएबल बना लिया, उसको हम यूज़ कर रहे हैं। तो my country name is Pakistan, your country name ये आ गया यहाँ पे, यानी आपके पास यहाँ पे इसको अगर क्लोज़ करें तो ये मैसेज पहले शो हुआ, उसके बाद बी, बी में हमने पाकिस्तान रखा वो यहाँ पे आ गया। उसके बाद आपने ये नेक्स्ट मैसेज जो है उसको शो करा दिया। इसके बाद अगर यहाँ पे आप कामा डालते हैं, अगर आप यहाँ पे कामा डालते हैं तो इसके बाकी आर्गूमेंट में से भी यहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं। मसलन यहाँ पे मैं कहता हूँ कि वी बी ओके कैंसिल, ये बटन मुझे चाहिए, तो यहाँ पे अब आ, यहाँ पे आपको इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तो इस ब्रैकेट को आप यहाँ से ख़त्म कर दें और यहाँ से भी इसको ख़त्म कर दें। अब इसको आप रन करें तो यहाँ आपने क्लिक किया, यहाँ वो मैसेज आपके पास आ गया और यहाँ ओके और कैंसिल का आपके पास बटन आ गया। तो इसी तरह से अगर यहाँ पे आप ओके कैंसिल की बजाय कोई और यहाँ पे बटन लगाना चाहते हैं, जैसे आपके पास है वी बी ओके ओनली, तो इस पर आप क्लिक कर दें। अब आप इसको जब रन करेंगे तो आपके पास यह सिर्फ ओके का बटन यहाँ पे आएगा। इसके बाद आपके पास यहाँ पे जब दोबारा कामा डालते हैं तो यहाँ पे आपके पास टाइटल आ जाता है। तो यहाँ आप UniversalComputerCenter, ये आपने टाइटल लिख लिया। अब आप इसको जब रन करेंगे, क्लिक करेंगे तो यहाँ ये ऊपर आपके पास इसका टाइटल आ जाएगा, नीचे ये आपके पास मैसेज आ जाएगा। तो नेक्स्ट हम फिर इसके अंदर stopwatch का जो है प्रोजेक्ट उसको बनाते हैं।
न्यू प्रोजेक्ट के लिए हम स्टैंडर्ड एक्सी एक नई फाइल बना लेते हैं और इस फॉर्म के अंदर हम तीन जो है कमांड बटन उनको ड्रा कर लेते हैं और कुछ लेबल जो हैं उनको हम ड्रा कर लेते हैं। इनकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह सेट कर लेते हैं, इनके कलर्स वगैरह सेट कर लेते हैं और कमांड बटन के जो कैप्शन है उनको हम चेंज कर देते हैं स्टार्ट टाइम, एंड टाइम और एग्जिट के नाम से। इसको हम सेव कर लेते हैं प्रोजेक्ट को। कमांड बटन और लेबल्स के हम नाम जो हैं उनको सेट कर लेते हैं।
फॉर्म का लेआउट हमने कुछ इस तरह सेट कर लिया और इंटरफेस हमने ये बना लिया। नेक्स्ट जो है आ, हमारा स्टेप जो है वो कोडिंग का है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे किसी भी जगह पे आप यहाँ पे डबल क्लिक करें, आप यहाँ पे आ जाएंगे कोडिंग के अंदर। तो यहाँ से हम जर्नल के अंदर आते हैं और फॉर्म लेवल के ऊपर हम जो है वेरिएबल जो है बनाते हैं। तो तीन वेरिएबल हम बनाते हैं, डिम।
Start time, end time, total time as warrant, इनको हम रख लेते हैं। तो तीन हमने ये वेरिएबल बना लिए यहाँ पे। नेक्स्ट हम आते हैं यहाँ पे स्टार्ट के बटन पे, कमांड स्टार्ट पे। तो इसके अंदर हम कोडिंग करते हैं कि जब हम इस पे क्लिक करें, जब हम इस पे क्लिक करें तो जो हमारे पास स्टार्ट टाइम है, स्टार्ट टाइम जो है वो हमारे पास नौ, नौ मीन्स के जो अभी का टाइम है वो यहाँ पे इस वेरिएबल के अंदर आ जाए। नेक्स्ट हम चाहते हैं कि ये जो हमने वेरिएबल के अंदर यहाँ पे रखा है उसको हम जो हमारे पास लेबल है यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे देखें तो ये जो लेबल है हमारे पास स्टार्ट टाइम का, यहाँ पे इसको हम डिस्प्ले करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे लेबल स्टार्ट डॉट कैप्शन हम कहते हैं कि ये इसके अंदर जो है स्टार्ट टाइम आ जाए। अब हम यहाँ पे चाहते हैं कि इसका फॉर्मेट जो है वो कुछ इस तरह से हो कि सबसे पहले तो यहाँ पे हमने यहाँ पे स्टार्ट टाइम दे लिखना है, यहाँ पे ये वेरिएबल, और इसके अंदर जो फॉर्मेट है वो कुछ इस तरह से हो, एच एच मीन्स के hours, M M minute, S S second के लिए। तो ये हमने फॉर्मेट दे दिया, यानी इस फॉर्मेट के अंदर स्टार्ट टाइम के अंदर जो हमने यहाँ पे नो जो टाइम होगा अभी का वो स्टार्ट टाइम के अंदर आएगा और ये फंक्शन उसको इस फॉर्मेट के अंदर जो है चेंज कर देगा जो हमारे, और ये वैल्यू जो हमारे पास लेबल है स्टार्ट का वहाँ पे ये हमें डिस्प्ले हो जाएगी। तो इसको रन करके देखते हैं। यहाँ इसको स्टॉप कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़े से स्पेलिंग जो है मिस्टेक है, जब सही हो जाएंगे तो ये आपके पास कैपिटल भी हो जाएगा। तो अब इसको रन करते हैं तो ये अभी जो टाइम है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। नेक्स्ट हम ये भी चाहते हैं कि इसके साथ जो हमारे पास एंड टाइम और ये टोटल टाइम जो कुछ इसके अंदर पहले से अगर है कुछ तो वो भी क्या हो जाए, एम्प्टी हो जाए। तो इसको हम एम्प्टी कर देंगे।
और इसको भी हम क्या करेंगे, एम्प्टी कर देंगे। तो ये हमारे पास यहाँ पे स्टार्ट टाइम के अंदर इस तरह से हमारे पास यहाँ पे स्टार्ट टाइम आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप के अंदर हम जब यहाँ पे एंड टाइम पे क्लिक करें, जब हम इस एंड के बटन पे क्लिक करें एंड टाइम पे, तो यह हमारे पास एंड टाइम आना चाहिए और यहाँ पे हमारे पास टोटल टाइम हो जाना चाहिए, यानी स्टार्ट का टाइम और यहाँ एंड का टाइम और ये total time. Total time means के एंड टाइम में से स्टार्ट का टाइम जो है इसको आप माइनस कर देंगे तो, तो यहाँ पे आपके पास टोटल टाइम आना चाहिए। तो इस पर डबल क्लिक कर लें तो इसके अंदर भी तकरीबन ये सारी कोडिंग होगी। सिर्फ हम क्या करेंगे कि यहाँ पे वेरिएबल्स जो है उनको हम चेंज कर देंगे कि एंड टाइम जो वेरिएबल है उसके अंदर अभी का टाइम आए नौ, ये अभी का टाइम आए, और यहाँ पे लेबल जो एंड का है उसके कैप्शन के अंदर ये हमारे पास यहाँ पे ये जो एंड टाइम का हमारे पास वेरिएबल है ये यहाँ पे हमारे पास एंड टाइम के लेबल के अंदर आ जाए। अब नेक्स्ट हमने यहाँ पे टोटल टाइम निकालना है, तो L B L total dot caption ये आपके पास आ जाए end time minus start time. तो यहाँ पे हम उसको ये यहाँ पे इसकी स्पेलिंग सेट कर लेते हैं। तो ये हमारे पास एंड टाइम में से हम स्टार्ट टाइम को निकाल देंगे तो एंड टाइम में यहाँ पे आ जाएगा। तो इसको हम रन करके देखते हैं। ये हमारे पास स्टार्ट टाइम आ गया, ये हमारे पास एंड टाइम आ गया और यहाँ पे टोटल टाइम। अब टोटल टाइम का हमने फॉर्मेट चेंज करना है ताकि हमें जो टोटल टाइम है वो उसी तरह से यहाँ पे भी नज़र आए। तो उससे पहले हम क्या करते हैं कि यहाँ पे ये जो हमने वेरिएबल बनाया है इसके अंदर हम इसको रख लेते हैं और यहाँ पे ये चीज़ हमें चाहिए होगी वहाँ पे भी, सिर्फ हम यहाँ पे वेरिएबल्स को चेंज कर देंगे। टोटल का जो लेबल है उसके अंदर यहाँ पे हमारे पास ये जो यहाँ हमारे पास जो टोटल टाइम है ये यहाँ पे आ जाए सिंपल। अब इसको रन करें तो ये क्लियर फॉर्मेट में हमें नज़र आएगा कि टोटल जो हमारी stopwatch चली है वो एक सेकंड के लिए चली है। इसी तरह से इस पर क्लिक करेंगे, स्टार्ट टाइम यहाँ पे आ गया। तो थोड़ी देर के बाद हम इस एंड टाइम पे करते हैं तो ये फाइव सेकंड हमारा टोटल टाइम बना। अब यहाँ पे हमें कोडिंग चाहिए एंड पे, तो सिंपली यहाँ पे इसके ऊपर डबल क्लिक करें और एंड लिख देंगे तो ये सिंपल उसको एग्जिट करेगा। तो ये हमारी stopwatch है। नेक्स्ट इसमें हम कुछ और फीचर यहाँ पे ऐड करते हैं डेट और टाइम को समझने के लिए। नेक्स्ट हमने थोड़ा सा इसके अंदर चेंज किया है कि यहाँ पे हमने कुछ और लेबल जो है उनको यहाँ पे लगा लिया है। यहाँ हम डे को डिस्प्ले कराएंगे, या आज का डे क्या है, यहाँ मंथ क्या है अभी, और ईयर क्या है, और यहाँ पे टाइम को डिस्प्ले कराएंगे और ये ऊपर जस्ट उनको शो कराने के लिए। तो इसका नाम हमने लेबल डे रख दिया, लेबल मंथ, लेबल ईयर और लेबल टाइम। तो यहाँ पे हमें एक जो है यहाँ टाइमर चाहिए होगा, इसको हम यहाँ सिंपली क्लिक करके यहाँ पे टाइमर को ले आएंगे और इसका इंटरवल जो है 1000 कर देंगे। 1000 यहाँ पे ये मिनी सेकेंड्स हैं आपके पास, तो ये टोटल आपके पास 1000 मीन के 1 सेकेंड यहाँ पे आपके पास आ जाएगा। कोडिंग के लिए हम यहाँ टाइमर 1 इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे, इसके अंदर आ जाएंगे। यहाँ पे हम एक वेरिएबल टुडे ले लेते हैं और इसको वैल्यू जो है ये 9, ये हम यहाँ पे इसको दे देते हैं। नेक्स्ट हम जो हमारे पास लेबल है, नेक्स्ट हमारे पास लेबल डे डॉट कैप्शन, इसको हम यहाँ पे फॉर्मेट और इसके अंदर वेरिएबल टुडे इसको हम दे देते हैं। अब हमें यहाँ पे जो है डे चाहिए सिंपली, तो यहाँ पे आप 4 टाइम डी इसको आप यहाँ पे लिखें और इसको रन करके देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपके पास वो डे जो है वो डिस्प्ले हो रहा है। इसको हम थोड़ा सा इसका फॉर्मेट जो है उसको सेट कर लेते हैं ताकि यहाँ पे आपके पास, और अगर आप यहाँ पे इसको थ्री डी कर लेंगे तो ये आपके पास 3 डिजिट के अंदर यहाँ पे आ जाएगा। 4 करेंगे तो पूरा नाम यहाँ पे आपके पास डिस्प्ले होगा। तो इसी तरह से हम नेक्स्ट इसी को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और नीचे इसको पेस्ट कर देते हैं। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे मंथ, इसके अंदर हम चाहते हैं कि यहाँ पे एम एम यानी मंथ आ जाए, डिस्प्ले करके देख लें इसको। तो मंथ हमारा सेकंड मंथ अभी चल रहा है फरवरी, वो यहाँ पे आ गया। इसी को यहाँ पे पेस्ट करते हैं और नेक्स्ट हमारे पास ईयर के कैप्शन के अंदर हम चाहते हैं, अब ईयर अगर आपने 4 डिजिट के अंदर रखना है तो 4 टाइम वाई जो है वो यहाँ पे लिखते हैं और इसको जब रन करेंगे 2021 यहाँ पे ईयर आ गया।
नेक्स्ट इसी को दोबारा आप यहाँ पे लें और यहाँ पे टाइम का जो आपके पास है उसके अंदर हम चाहते हैं कि यहाँ पे आपके पास टाइम आ जाए। तो पहले हम चाहते हैं आवर्स आए, फिर मिनट आए और उसके बाद सेकंड यहाँ पे आए। तो ये इसको हम फॉर्मेट देंगे यहाँ पे। आ, ये ऊपर भी हमने यही फॉर्मेट दिया था, लेकिन वहाँ पे क्लिक के ऊपर ये काम हो रहा था। अब यहाँ पे टाइमर के ऊपर जब इसको हम देंगे तो टाइमर का हमने टाइमिंग जो है वो वन सेकंड रखी है, यानी ये वन सेकंड के बाद ये सारे का सारा कोड जो है ये दोबारा जो है रिपीट होता रहेगा। हर वन सेकंड के बाद ये यहाँ पे जो है टाइम जो है डिस्प्ले कराता रहेगा। तो इसको रन करके देखते हैं तो यहाँ पे आपके पास चलता हुआ टाइम यहाँ पे नज़र आएगा, यानी हर सेकंड के बाद वो इसको जो है रिपीट कर रहा है, तो यहाँ पे वो टाइम आपको चलता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि यहाँ पे बाकी वैल्यूज़ तो चेंज नहीं हो रही, तो ये इसी तरह से रहेंगी। तो नेक्स्ट हम देखते हैं कि हमने जो Calculator बनाया था उसके अंदर हम कुछ फर्दर जो है फंक्शन ऐड करते हैं। Calculator का जो हमने प्रोजेक्ट बनाया था उसको यहाँ से ओपन कर लें, ओपन प्रोजेक्ट। अगर जो आपने इसके अंदर चेंज किया है इसको सेव कर लें यहाँ से, और यहाँ रिसेंट पे आ जाएं आप, तो सिलेक्ट करें Calculator का प्रोजेक्ट और उसको ओपन कर दें। नेक्स्ट इसके अंदर हम इस डॉट के फंक्शन को देखेंगे कि अगर हम डॉट का फंक्शन इसको हम यहाँ पे पॉइंट्स में अगर कैलकुलेशन करना चाहें तो ये किस तरह से करेंगे, साइन थीटा कॉस थीटा ये किस तरह से हम फाइंड कर सकते हैं।
पहले से जो हमारे पास Calculator है इसके अंदर हम कुछ और फंक्शन जो है ऐड करते हैं। तो इसके अंदर मज़ीद बटन ऐड करने के लिए इसको मैं एक्सपेंड करता हूँ और इसमें मज़ीद बटन ऐड कर देता हूँ। जो Calculator हमारे पास पहले है इसकी फंक्शन हम पहले देख लेते हैं कि ये किस तरह से काम कर रहा है। तो इसको आप जब रन करते हैं तो यहाँ पे जब भी आप किसी बटन पे क्लिक करते हैं तो वो नंबर वहाँ पे ऊपर लिखा जाता है। फिर उसके बाद आप इसके अंदर कोई भी जो है ऑपरेटर इसमें से जो है उसको क्लिक कर देते हैं और फिर सेकंड नंबर लिखते हैं और ओके कर देते हैं, हमारे पास वो कैलकुलेशन होके आ जाती है। मज़ीद हम देखेंगे कि ये डॉट का बटन कैसे काम कर रहा है और one over x, x square, square root और क्लियर कैसे हम करेंगे और बाकी ये कुछ और बटन या कुछ और फंक्शन जो है इसके अंदर ऐड करेंगे। यहाँ तक जो Calculator हमने बनाया इसके डिफरेंट फंक्शंस को पहले रिव्यू कर लेते हैं। तो मसलन मैं किसी भी बटन पर क्लिक करता हूँ तो क्या होता है, तो इसमें सिंपल जो हमारे पास डिस्प्ले स्क्रीन है वहाँ पे उसका कैप्शन क्या हो जाता है कि जो कैप्शन पहले से मौजूद है और प्लस जिस बटन को मैं क्लिक कर रहा हूँ वो कैप्शन वहाँ पे आ जाता है। इसी तरह से ये सी टू थ्री थ्री और बाकी सारे बटनों के ऊपर भी इसी तरह से था। इसके बाद हमने यहाँ ऑपरेटर पे देखा तो जब इस पे हम क्लिक करते हैं किसी भी ऑपरेटर के ऊपर तो डिस्प्ले स्क्रीन के ऊपर अगर यहाँ पे एम्प्टी नहीं है तो तब हमारे पास यहाँ पे एक जो है वेरिएबल ओपी के नाम से था, उसके अंदर जो है ऑपरेटर आ जाएगा। अगर हम प्लस को क्लिक करेंगे तो प्लस आ जाएगा, मल्टीप्लिकेशन को क्लिक करेंगे मल्टीप्लिकेशन, और इसी तरह से एडिशन और सब्ट्रैक्शन और डिवीजन। इसके बाद हमारे पास एक और वेरिएबल है नंबर वन के नाम से, जिसके अंदर जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है पहले से डिस्प्ले स्क्रीन पे, वो नंबर वन के पास आ जाएगा और डिस्प्ले स्क्रीन जो है वो एम्प्टी हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट कि जब हम इक्वल के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पे अगर हम डबल क्लिक करें और यहाँ इसके कोड को देखें तो जैसे ही हम क्लिक के बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक और वेरिएबल है नंबर टू, तो यहाँ पे जो भी हमारे पास डिस्प्ले स्क्रीन में होगा वो नंबर टू में आ जाएगा। उसके बाद चेक होगा कि ऑपरेटर अगर एडिशन है, प्लस है, तो हमारे पास रिजल्ट एक और वेरिएबल है, उसके अंदर क्या हो कि नंबर वन के अंदर जो है और नंबर टू के अंदर जो है, इन दोनों को ऐड कर दे। और अगर इफ एल्स ऑपरेटर हमारे पास माइनस है तो दोनों नंबर माइनस हो जाएं, और ऑपरेटर अगर मल्टीप्लाई है तो दोनों नंबर मल्टीप्लाई हो जाएं, और अगर ऑपरेटर डिवीजन है तो फर्स्ट नंबर को डिवाइड कर दिया जाए सेकंड नंबर पे, और डिस्प्ले स्क्रीन के अंदर यहाँ पे जो भी रिजल्ट बने उसको डिस्प्ले कर दिया जाए। तो यहाँ तक हमने पहले Calculator को बना लिया था, मज़ीद फंक्शन इसके अंदर ऐड करते हैं। नेक्स्ट हमने ये डॉट का इसके ऊपर हमने देखते हैं फंक्शन यहाँ पे क्या किया जाए, तो डबल क्लिक करके इसके अंदर आ जाए। तो इसके अंदर भी हमारे पास अगर देखा जाए तो यही चीज़ हम यहाँ पे कराना चाह रहे हैं कि किसी भी नंबर को जैसे हम हमने वहाँ पे क्लिक किया था तो डिस्प्ले स्क्रीन पे वो नंबर भी आ जाए। तो यहाँ पे एक और प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं इसको इसी तरह से चलाता हूँ, यहाँ पे रन करता हूँ, तो फाइव पॉइंट यहाँ पॉइंट यहाँ पहले हम इसको यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर देते हैं सी डॉट। अब अगर मैं इसको रन करता हूँ तो फाइव पॉइंट टू, अगर दोबारा मैं पॉइंट को यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये पॉइंट को दोबारा भी लगा रहा है और इसी तरह से ये लगाता जाएगा, जो कि रियल में इस तरह से नहीं होता। तो एक दफ़ा जब पॉइंट लगा दिया जाए तो वो दोबारा नहीं लग सकता। तो इस चीज़ को हम देखते हैं कि यहाँ पे कौन सा फंक्शन लगाया जाए कि दोबारा से एक दफ़ा अगर पॉइंट वहाँ पे मौजूद हो तो दोबारा ना लगे। इस चीज़ को चेक करने के लिए कि क्या इस डिस्प्ले स्क्रीन के अंदर पहले से डॉट मौजूद है या नहीं है, तो हमारे पास एक फंक्शन है, उसको हम यूज़ करेंगे if in String S T R in string के इस स्ट्रिंग के अंदर यहाँ पे हम चेक करेंगे, जब इसको आप स्टार्ट करेंगे तो इसका फर्स्ट आर्गूमेंट है कि ये कहाँ से स्टार्ट आपके करे, तो हम कहते हैं फर्स्ट डिजिट से। उसके बाद कौन सी स्ट्रिंग हमने चेक करनी है, तो डिस्प्ले स्क्रीन के अंदर हमने चेक करना है, तो एल डिस्प्ले डॉट कैप्शन यहाँ पे हमने चेक करना है। उसके बाद क्या चीज़ हमने चेक करनी है, तो हम डॉट को चेक करना चाह रहे हैं तो डॉट हम यहाँ पे लगा देंगे। तो यहाँ पे देन फिर क्या हो, तो हम कहते हैं कि यहाँ पे अगर ये पहले से इसके अंदर ये चेक किया जाए, इन स्ट्रिंग ये चेक किया जाए उसके स्टार्ट से इस स्ट्रिंग के अंदर इस डॉट को अगर ये यहाँ पे मौजूद हो तो इसका मतलब है यहाँ पे कुछ ना करे, और अगर ना कुछ हो तो फिर एल्स यहाँ पे ये नीचे जो फंक्शन है सिंपली जो हम बाकी बटनों के साथ कर रहे हैं वो वाला यहाँ पे ऑपरेट हो, और यहाँ पे एंड इफ हम कर देते हैं और इस फंक्शन को लगाने के बाद इसको रन करके चेक करते हैं। 5.2। अब अगर आप इस पॉइंट को प्रेस करेंगे तो ये दोबारा उसके अंदर नहीं लिखेगा। उसके बाद प्लस हम कहते हैं कि 5.4, तो ये आंसर आपको 11 दे रहा है। पॉइंट्स वाला जो आपके पास जितने भी नंबर थे उन सबको इसने ड्रॉप कर दिया। उसकी वजह ये है कि अगर हम यहाँ पे ऊपर आके देखें कि जहाँ पे हमने नंबर वन, नंबर टू और रिज़ल्ट को हमने लिया है, इनको एज इंटीजर लिया है, तो यहाँ पे इसको हम एज इंटीजर करने की बजाय इसको एज अगर डबल कर देते हैं तो फिर ये क्या करेगा कि ये जो पॉइंट के अंदर वैल्यू आ रही है उनको भी सेव करेगा। दोबारा रन करके देख लेते हैं। 5.2 प्लस 5.4, तो ये अब हमारे पास 10.6 जो है ये इसको पॉइंट्स के अंदर भी आंसर दे रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि वन ओवर एक्स ये किस तरह फाइंड किया जाएगा। तो डबल क्लिक करके इसके कोडिंग के अंदर आ जाएं। तो यहाँ पे हम एक और वेरिएबल बना लेते हैं रिजल्ट के नाम से, और इसको भी डबल जो है वो डिक्लेयर कर देते हैं। उसके बाद हम कहते हैं कि ये वेरिएबल रिजल्ट इक्वल है डिस्प्ले स्क्रीन के अंदर जो कुछ भी है, उसके कैप्शन के अंदर जो कुछ भी है वो इसके अंदर आ जाए, रिजल्ट के अंदर आ जाए, और बल्कि हम कहेंगे कि one divided by value of display screen वो इस वेरिएबल के अंदर आ जाए। और इसके बाद डिस्प्ले स्क्रीन के अंदर उसका कैप्शन जो है वो ये जो हमारे पास रिज़ल्ट बना है ये यहाँ पे आ जाए। तो इसको रन करके देखते हैं। तो फॉर एग्जांपल फाइव, तो वन बाई एक्स हम निकालेंगे तो वन डिवाइडेड बाय जो फाइव था उसका आंसर यहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट हम स्क्वायर रूट इसको फाइंड करना चाह रहे हैं तो डबल क्लिक करके इस पे आ जाए। तो सिंपली यही वाला प्रोसीजर जो है यहाँ पे भी लगेगा। इसको आप यहाँ पे कॉपी कर लें और यहाँ पे पेस्ट कर दें। तो यहाँ पे हमारे पास जो रिज़ल्ट है वो जो भी हमारे पास डिस्प्ले स्क्रीन के अंदर पहले से मौजूद हो वही वैल्यू जो है हम चाह रहे हैं कि मल्टीप्लाई आपस में हो जाए। तो सिंपल यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा और यहाँ पे हमारे पास उसका स्क्वायर रूट हो जाएगा। इसको अगर आप रन करें नाइन और ये स्क्वायर रूट तो सिक्सटी फोर आ जाएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट अंडर रूट वो फाइंड करना चाह रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पे आ जाए और तकरीबन यही वाली कोडिंग यहाँ पे भी यूज़ होगी, तो इसी को हम कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देते हैं। तो फ़र्क सिर्फ ये होगा कि जब आप स्क्वायर रूट निकालने जा रहे हैं तो ये चीज़ आपकी यहाँ पे नहीं होगी, बल्कि यहाँ पे एस क्यू आर ये हमारे पास एक फंक्शन है स्क्वायर रूट फाइंड करने का, इसको हम यहाँ पे इसको लगा देंगे। और अब अगर इसको आप रन करके देखते हैं, एट का यहाँ स्क्वायर निकालें तो सिक्सटी फोर और इसका अंडर रूट निकालें तो एट वापस आ जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे कि अगर साइन थीटा इसको फाइंड करना हो तो सेम यहाँ पे आपके पास इसी चीज़ को यहाँ से कॉपी कर लें और पेस्ट कर लें, तो यहाँ पे आपके पास सिंपली साइन थीटा ये आप यहाँ पे लगा दें तो ये आपके पास साइन थीटा आ जाएगा। और इसी तरह से कॉस थीटा के लिए भी आप सिंपली सेम यहाँ पे कॉस का फंक्शन उसको आप यूज़ कर लें और सेम यहाँ पे टेंजेंट के लिए भी। इसी तरह से आप बाकी जितने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उनको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इनको चेक कर लेते हैं रन करके, एट इसका साइन, तो ये हमारे पास आंसर आ जाता है। यही इसके कॉस टेंजेंट, तो ये भी यहाँ पे आ जाता है। तो नेक्स्ट हमारे पास ये क्लियर का एक फंक्शन रह गया, इसको भी देख लेते हैं। तो ये बिल्कुल सिंपल है, आपको यहाँ पे डिस्प्ले स्क्रीन के ऊपर जो है डिस्प्ले डॉट कैप्शन जो है इसको आपने सिंपली यहाँ पे एम्प्टी करना है, और जो आपके पास नंबर वन उसको भी आपने यहाँ पे ज़ीरो कर देना है, और दूसरा जो वेरिएबल नंबर टू था इसको भी आपने ज़ीरो कर देना है, और रिज़ल्ट जो आपने ऊपर एक वेरिएबल बनाया था उसको भी आपने ज़ीरो कर देना है, यानी सारी चीज़ें एम्प्टी हो जाएंगी एक तरह से। तो रन करके देखें आप, यहाँ पे कोई भी आपके पास वैल्यू है तो ये उसको क्लियर कर देगा। तो ये हमारा Calculator का फंक्शन था जो इसको हमने मज़ीद उसके अंदर कुछ फंक्शन जो हैं ऐड किए हैं। तो नेक्स्ट इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम आ, जो वीबी के अंदर Visual Basic के अंदर कुछ और फंक्शंस हैं, इफ एल्स वगैरह के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, लूप्स के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो तब तक मुझे इजाज़त दीजिए, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।